Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आप सभी का स्वागत है आज के हमारे इस क्लास पे। और आज हम पढ़ेंगे दोलन का lecture number two. Lecture first में आपने देखा होगा कि हमने ऑक्सीलेशन का पूरा बेसिक आपको पढ़ाया, जिसमें हम ऑक्सीलेशन के लिए विस्थापन का समीकरण, फिर वेग का समीकरण, फिर त्वरण का समीकरण आपको पढ़ाया। और मैंने आपको बोला था कि आगे ये सेकंड पार्ट में कंटिन्यू होगा। किसी भी क्लास को आप फर्स्ट पार्ट से प्रॉपर देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा। तो चलिए आज हम इसके सेकंड पार्ट पर डिस्कस करें। क्लास डिस्कस करने से पहले मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बता दूं कि मेरा अनअकैडमी में जो फ्री क्लास होता है, ये मेरा स्पेशल क्लास है जो किसी भी फी नहीं चाहिए इस क्लास के लिए, आपको फ्री में मिलता है। इस क्लास को ज्वाइन करें आप वन पी एम पर। वन पी एम पर मेरा एक क्लास होता है, हालांकि अभी शेड्यूल चेंज हो सकता है मेरा कमिंग टाइम में, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो ये क्लास आप ज्वाइन करो, इसमें हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के पैटर्न पर आपको समझा रहे हैं। पूरा कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी आप यहाँ पर कर सकते हैं, नीट का तैयारी कर सकते हैं, आई I T J E N D A के लेवल में भी आप उस क्लास में ज्वाइन करके तैयारी कर सकते हैं। physics के हम एम सी क्यू करा रहे हैं, previous year questions, N C E R T के प्रॉब्लम्स, ये पूरे क्वेश्चन हम इसमें आपको सॉल्व करा रहे हैं। यहाँ पर आप देखो कि इसको क्लास को ज्वाइन कैसे करना है। क्लास को ज्वाइन करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करो। सबसे पहले अनअकैडमी के ऐप्स आप डाउनलोड कर ही लो अपने मोबाइल पर। हमारे टेलीग्राम ग्रुप में हम इस क्लास के लिंक आपको रेगुलर देंगे। और ये हमारा जो क्लास होगा, यह क्लास कम्प्लीटली फ्री होगा, इसका कोई फी पेड नहीं करना है। बार बार मैं इसलिए रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि आपको अनअकैडमी बोलने से लगता है कि हमने तो सब्सक्रिप्शन लिया नहीं है। ये फ्री क्लास है और यहाँ पर आप कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। बस आपको मेरे क्लास को ज्वाइन कर लिए मेरा रेफरल कोड यूज़ करना होगा, जे पी सर लाइव, ऐसी कैपिटल लेटर में कंटिन्यूस रहेगा। आप ये नोट कर लो यहाँ से। ये क्लास का कोड आपको डालना है। आप यदि सब्सक्रिप्शन भी लेंगे तो आपको मेरा रेफरल कोड पर टेन परसेंट का सब्सक्रिप्शन मिलेगा। ओके, चलिए तो क्लास स्टार्ट करें हम। और आज हम पढ़ेंगे ऑक्सीलेशन का सेकंड पार्ट, दोलन। देखो दोलन के प्रीवियस पार्ट में मैं वहां से आपको कनेक्ट करूं, हमने इसका त्वरण का फार्मूला देखा। किसी भी दोलनी गति करने वाले पिंड का जो त्वरण होता है अल्फा, वो हमने देखा minus omega square into y, ये त्वरण का फार्मूला है।
अब चूंकि हमको पता है कि यहाँ पर ये जो ओमेगा है, जो कि कोणीय वेग है, यह कांस्टेंट होता है, तो ओमेगा के कांस्टेंट होने पर यहाँ पर हमको जो रिलेशन मिलेगा वो मिलेगा अल्फा प्रोपोर्शनल टू, अब हम इसको प्रोपोर्शनल को कर सकते हैं माइनस वाई। शब्दों में इसको मैं लिखूं तो त्वरण जो है, पिंड का त्वरण, वो समानुपाती हो जाएगा ऋणात्मक विस्थापन के। अब मैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात कर रहा हूँ, बहुत ध्यान से समझना। तो त्वरण क्या होता है, विस्थापन के समानुपाती हो जाता है। और जब किसी भी दोलनी गति करने वाले पिंड का त्वरण उसके विस्थापन के समानुपाती हो जाए और यहाँ पर माइनस साइन शो करता है उसके निगेटिव डायरेक्शन को, मतलब उसके अपोजिट डायरेक्शन को, कि त्वरण विस्थापन के विपरीत दिशा में कार्य कर रहा है, तब इस पिंड की गति को हम सरल आवर्ती गति कहते हैं। इस कंडीशन में इस पिंड की जो गति है वह सरल आवर्ती गति, सरल आवर्ती गति कहलाता है, simple harmonic motion, simple harmonic motion. Short form में हम इतना लंबा कभी बात नहीं करेंगे, हम सीधा आपको बोलेंगे एस एच एम। हर physics का स्टूडेंट इसको एस एच एम के नाम से जानता है। एस एच एम बोलने से आपको पता चल जाएगा कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं। तो ये इसके लिए कंडीशन है, ये आप ध्यान रखना कि यह इसका कंडीशन है कि सिंपल हार्मोनिक मोशन करने के लिए त्वरण को, ये इसका कंडीशन है कि सिंपल हार्मोनिक मोशन करने के लिए पिंड के त्वरण को उसके विस्थापन के समानुपाती होना चाहिए। जब किसी पिंड का त्वरण उसके विस्थापन के, ऋणात्मक विस्थापन कहना चाहिए, के समानुपाती हो, तब हम उसके गति को सरल आवर्ती गति कहते हैं। ओके, अब हम देखें इसके आवर्तकाल के लिए फार्मूला। अब किसी पिंड का जब गति सरल आवर्ती गति होता है तो उसका आवर्तकाल, टाइम पीरियड, इसका जो टाइम पीरियड होता है आवर्तकाल, वो क्या होता है? इसका जो आवर्तकाल है, टाइम पीरियड, आपको मालूम है कि कोई भी पिंड यदि आवर्ती गति कर रहा हो तो उसका आवर्तकाल कितना होगा? आवर्तकाल हो जाएगा उसका एक ऑसिलेशन कंप्लीट करने में लगा समय है, उसको हम आवर्तकाल कहते हैं। तो आवर्तकाल omega equal to two pi nu, अभी मैंने पहले फार्मूला बताया था पहले क्लास में, ओमेगा इक्वल टू होता है वास्तव में टू पाई बाई टी होता है। तो टी इक्वल टू क्या हो जाएगा, टी को equal to two pi by omega.
Two pi by omega. That implies यहाँ से हम लिख सकते हैं t equal to two pi, और देखो ओमेगा हमने यहाँ से यहाँ से यदि हम ओमेगा का वैल्यू निकालना चाहें तो यहाँ पर मैं वैल्यू निकाल देता हूँ ओमेगा का, ओमेगा इक्वल टू हो जाएगा root of alpha upon y। यहाँ पर माइनस साइन को छोड़ देंगे क्योंकि माइनस साइन जो है वो दिशा बताता है। तो alpha equal to omega square into y है, यहाँ ओमेगा निकालें तो omega square equal to alpha upon y हो जाएगा, और दोनों तरफ का रूट लेंगे तो alpha equal to omega equal to alpha upon y। तो इस तरह से इसको हम क्या लिख सकते हैं, टू पाई और अंडर रूट, ये ओमेगा का वैल्यू है, ये ओमेगा का वैल्यू है, तो वन अपॉन ओमेगा क्या हो जाएगा, वाई अपॉन अल्फा। या एक बार लिख दूं मैं, वाई अपॉन अल्फा डायरेक्ट लिख देता हूँ, वाई अपॉन अल्फा। यहाँ पर मैं कारण भी लिख देता हूँ, चूंकि omega equal to under root alpha upon y ये होता है। तो यहाँ पर जो फार्मूला आप देख रहे हो यही इसके आवर्तकाल निकालने का फार्मूला है। मतलब यदि कोई भी पिंड यदि कोई भी पिंड सरल आवर्ती गति कर रहा हो तो सरल आवर्ती गति करने वाले पिंड का जो दोलन काल होता है वह root two pi root of y upon alpha के बराबर होता है। या शब्दों में हम क्या कहें कि t बराबर two pi under root of विस्थापन विस्थापन बटे त्वरण। ये फार्मूला आप कभी नहीं भूलना कि किसी भी पिंड के हमेशा लागू नहीं होता, ये ये सिर्फ लागू होता है सिंपल हार्मोनिक मोशन के लिए। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये बहुत। इसके बाद सिंपल पेंडुलम मैं आपको डिटेल में नेक्स्ट क्लास में पढ़ाऊंगा। अभी मैं इसके पूरे बेसिक पर आपसे बात कर रहा हूँ कि किसी भी पिंड की गति सरल आवर्ती गति कब होती है। मैंने बताया कि किसी भी पिंड की गति की सरल आवर्ती गति होने के लिए उसके त्वरण को उसके विस्थापन के समानुपाती होना चाहिए। और दूसरी बात, जब उसकी गति सरल आवर्ती गति हो जाती है तब उसका आवर्तकाल होता है t equal to two pi by omega, या इसको सॉल्व करें तो t equal to two pi y upon alpha या विस्थापन बटे त्वरण। अब हम किसी भी पिंड के जब सरल आवर्ती गति को प्रूफ करेंगे तो हमको सबसे पहले ये प्रूफ करना पड़ेगा कि त्वरण विस्थापन के समानुपाती है, और जब हम ये प्रूफ कर लेंगे तब हमको उसके आवर्तकाल का गणना करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम दो तरह के पिंड के सरल आवर्ती गति की गणना करेंगे, एक स्प्रिंग का और दूसरा सरल लोलक का। तो आज मैं आपको स्प्रिंग के सरल आवर्ती गति समझा रहा हूँ और नेक्स्ट क्लास में हम अलग से सेपरेट पढ़ेंगे सिंपल पेंडुलम, क्योंकि आप ये मान के चलो सिंपल पेंडुलम एक ऐसा टॉपिक है इस क्लास का जिसमें से क्वेश्चन आना ही है, चाहे कोई भी एग्जाम हो। सरल आवर्ती गति से क्वेश्चन आए बिना physics का पेपर कंप्लीट नहीं होता है। चलिए तो हम नेक्स्ट पढ़ते हैं simple harmonic motion of spring. सबसे पहले हम पढ़ लें स्प्रिंग का सरल आवर्ती गति, ठीक है।
इंग्लिश में ही लिख देता हूँ, हेडिंग चलेगा। अब स्प्रिंग को हम स्प्रिंग ही तो कहते हैं, कमानी बोलते हैं स्प्रिंग को शायद मेरे ख्याल से हिंदी में कमानी, लेकिन आप स्प्रिंग बोलो, ठीक है, बहुत कठिन नाम है। Simple harmonic motion of spring. Spring आप सबने देखा है कि स्प्रिंग को हम खींचें या इस तरह का सिचुएशन आप चित्र के हेल्प से आप समझ सकते हो। मान लो यहाँ पर मैं एक स्प्रिंग इमेजिन करता हूँ कि ये हमारा कोई स्प्रिंग है, ये ऐसा स्वतंत्रता पूर्वक लटका है। अब हम क्या किए, इस स्प्रिंग पर हमने एक भार लटका दिया। सपोज इसमें हमने एक भार लटका दिया, ये ये भार लटका दिया। अब आपको मालूम है कि यदि इस स्प्रिंग को हम नीचे की ओर खींच के, इसका भार एम जी है और ये इसमें एफ के बराबर बल लगा है सपोज, अब इसको हम नीचे खींच के छोड़ दें तो ये बात आप सबको पता है कि यह स्प्रिंग अपने माध्य स्थिति के ऊपर जाएगा और फिर ये नीचे आएगा। खींच के छोड़ दें मतलब किसी स्प्रिंग में यदि किसी भार को लटका दो, किसी वस्तु को लटका दो और उसके बाद उसको आप थोड़ा सा ऐसा नीचे खींचो और छोड़ दो तो स्प्रिंग इस तरह से अप एंड डाउन करता है। तो ये स्प्रिंग अप एंड डाउन कर रहा है और सपोज हमने इसको वाई विस्थापन इसमें दिया है और एफ बल लगाया। तो स्प्रिंग का कॉन्सेप्ट कहता है कि एफ जो होता है वह समानुपाती होता है वाई के, विस्थापन के समानुपाती होता है। ये क्लियर बात है कि जितना हम बल लगाएंगे उतना ही अधिक स्प्रिंग में विस्थापन होगा। स्प्रिंग में थोड़ा बल लगाएंगे थोड़ा खिंचाएगा, ज़्यादा बल लगाएंगे ज़्यादा खिंचाएगा। तो F proportional to Y होता है, that implies, इसको हम आगे सॉल्व करें तो F equal to यहाँ पर K का मल्टीप्लाई करते हैं और K यहाँ पर क्या कहलाता है, स्प्रिंग कांस्टेंट। K को कहते हैं स्प्रिंग कांस्टेंट, स्प्रिंग नियतांक कहलाता है ये। और माइनस साइन शो करता है कि स्प्रिंग अपने विस्तार का उसमें जो हम फैलाते हैं उसका विरोध करता है। स्प्रिंग को हम नीचे खींचें तो ऊपर जाना चाहता है, दबा दें तो फैलना चाहता है, इसलिए हम यहाँ पर माइनस साइन यूज करते हैं। तो F equal to minus K into Y होता है, that implies, आगे इसको हम सॉल्व करें तो क्या सॉल्व कर सकते हैं, एम को लिख सकते हैं, एफ को लिख सकते हैं एम इंटू अल्फा। यहाँ पर चूंकि वह दोलनी गति कर रहा है तो त्वरण त्वरण को हमने यहाँ पर कोणीय त्वरण लिखा है और माइनस हो जाएगा के इंटू वाई। अब आगे इसको हम सॉल्व करें, m alpha equal to minus K into Y, तो that implies यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, alpha equal to minus K upon M into Y. और नेचुरली आप यहाँ से देख रहे हो कि के अपान एम क्या है, एक कांस्टेंट है, के के अपान एम एक कांस्टेंट है, तो देयरफॉर इस रिलेशन को हम लिख सकते हैं alpha proportional to minus Y. तो यहाँ पर हमने प्रूफ कर दिया कि इसका जो कोणीय त्वरण है वह इसके विस्थापन के, स्प्रिंग के विस्थापन के समानुपाती है। और तब हम कह सकते हैं कि अतः स्प्रिंग की गति अभी मैं आपको समझाया हूँ। तो प्रूफ हो गया स्प्रिंग की गति क्या है, सिंपल हार्मोनिक मोशन है, सरल आवर्ती गति है। इस प्रकार से जैसे ही हम प्रूफ करेंगे कि alpha proportional to minus y, तब हम लिख सकते हैं स्प्रिंग की गति सरल आवर्ती गति होती है। और अब हम इसका यदि आवर्तकाल निकाल लें, इस बेस पर यदि हम इसका आवर्तकाल निकालें तो आवर्तकाल इसका कितना हो जाएगा भाई, देखो आवर्तकाल t equal to two pi root of, ये अभी फार्मूला मैंने बताया है, तो y अपान अल्फा होता है, माने विस्थापन बटे त्वरण, तो ये हो जाएगा y upon alpha, that implies t equal to two pi. यहाँ से देखो y अपान अल्फा का वैल्यू क्या है, यहाँ से यदि हम y अपान अल्फा निकालना चाहें यहाँ से, तो यहाँ से y अपान अल्फा निकालेंगे तो y को इधर ट्रांसफर करेंगे, सॉरी अल्फा को इधर, तो y upon alpha equal to क्या हो जाएगा m अपान के, इधर ट्रांसफर होगा तो माइनस को छोड़ देंगे, ये हो जाएगा m अपान के। और ये जो फार्मूला है बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, यह स्प्रिंग के आवर्तकाल का फार्मूला है कि स्प्रिंग जब सरल आवर्ती गति करता है तो उसका जो आवर्तकाल होता है t equal to two pi under root m upon k के बराबर होता है। तो ये है simple harmonic motion of spring. ये इजी क्वेश्चन है। इसके बाद हमको पढ़ना है simple harmonic motion of simple pendulum. वो बहुत डिटेल है, उस पर बहुत से क्वेश्चन कराने हैं, बहुत डिटेल डिस्कशन करना है, तो वो क्लास मैं आपको नेक्स्ट क्लास में ही प्रोवाइड कराऊंगा, क्योंकि यही मैं सब बता दूं ये सब एक साथ मिक्सअप हो जाएगा, मुझे मालूम है। तो आज इस क्लास में मैंने आपको जो बताया, एक बार मैं रिपीट करता हूँ, ध्यान से सुनो। सबसे पहले मैं आपको बताया कि त्वरण का जो फार्मूला होता है उसके बेस पर हमने ये निकाला, और आपको ये बताया कि जब त्वरण विस्थापन के समानुपाती होता है तो उसकी गति को हम सिंपल हार्मोनिक मोशन, सरल आवर्ती गति कहते हैं। और जब कोई भी पिंड सरल आवर्ती गति करता है तो सरल आवर्ती गति करने वाले पिंड का जो आवर्तकाल होता है वो ये होता है। और इसके बाद हमने एक इसका एग्जाम्पल पढ़ा कि simple harmonic motion of the spring, spring कैसे सिंपल हार्मोनिक मोशन करता है, तो ये हमने स्प्रिंग का सिचुएशन देखा, वाई इसका विस्थापन है तो F proportional to Y होता है। इससे हमने प्रूफ कर दिया कि इसका त्वरण विस्थापन के समानुपाती है, अतः स्प्रिंग की गति सरल आवर्ती गति है, और ये उसका आवर्तकाल का फार्मूला है। ये फार्मूले आपको लर्न हो जाना चाहिए, t equal to two pi root of m upon k, जहाँ पर m जो भार लटकाए हैं उसका द्रव्यमान है और k क्या है, स्प्रिंग कांस्टेंट है, तब हमको उसका आवर्तकाल ज्ञात कर सकते हैं। ओके, तो ये टॉपिक है हमारा स्प्रिंग पर। नेक्स्ट टॉपिक का आप वेट करिए, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, वो है simple harmonic motion of spring. तो इतना तैयार करके आएंगे तो आगे का टॉपिक आपको बहुत बेहतर समझ में आएगा। Okay okay, thank you.